नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं निमाई साना, आपके समक्ष उपस्थित हूं साइकोलॉजी विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं दंड एवं पुरस्कार व्यवस्था के प्रभावी प्रयोग टॉपिक के अंतर्गत और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। जैसे कि आप सब जानते हैं कि लास्ट क्लासेस के माध्यम से इस टॉपिक पर बेस्ड हमने जाना कि सबसे पहले पुरस्कार कहते किसे हैं, पुरस्कार से रिलेटेड भिन्न-भिन्न विद्वानों के क्या मत हैं उनको जाना, पुरस्कार कितने प्रकार के होते हैं, पुरस्कार देने से क्या लाभ हैं, पुरस्कार ज़्यादा देने से क्या हानियां हैं और एक शिक्षक को पुरस्कार देते समय कौन-कौन सी बातों पर विशेष रूप से विचार करने चाहिए। उसके बाद हमने जाना दंड क्या होते हैं, दंड से रिलेटेड भिन्न-भिन्न विद्वानों के क्या मत हैं और दंड कितने प्रकार के होते हैं, दंड के कितने सिद्धांत होते हैं, कौन-कौन से दंड के सिद्धांत होते हैं, दंड देने के क्या नियम होते हैं, उन सभी बातों को हमने जानने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं कि यहाँ तक जितने भी पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए हैं दंड एवं पुरस्कार से रिलेटेड, वो सभी पॉइंट आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। आज की क्लास में हम दंड से रिलेटेड और कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर डिस्कशन करेंगे, जैसे दंड से क्या लाभ होते हैं, यानी कि एक शिक्षक को दंड प्रदान करने से क्या लाभ देखने को मिलते हैं, दंड का ज़्यादा प्रयोग करने से क्या हानियाँ हैं और एक शिक्षक को दंड प्रदान करते समय कौन-कौन सी बातों पर विशेष रूप से विचार कर लेने चाहिए। इन सभी बातों को समझने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे और जो भी Super-tet एग्जाम्स में इस टॉपिक पर प्रश्न बनते हैं उन सभी पॉइंटों को कवर करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और जानते हैं आज की क्लास का जो पहला पॉइंट है स्टूडेंट्स वो है आपके दंड के लाभ, यानी कि दंड के क्या लाभ होते हैं, यानी कि दंड को प्रदान करने के बाद एक शिक्षक को क्या लाभ देखने को मिलते हैं, उन सभी बातों को समझने की कोशिश करेंगे। तो दंड के लाभ के अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स, दंड से छात्र अनुचित कार्य को करने से बचते हैं तथा इससे उनमें अवांछित व्यवहारों को ना करने की प्रवृत्ति आती है। यानी कि दंड से अगर आप बच्चे को दंड देते हैं तो दंड से छात्र क्या करते हैं, अनुचित कार्य को करने से बचते हैं, यानी कि अनुचित कार्य को वो नहीं करते हैं। जो उचित कार्य नहीं होते हैं उनको बच्चे नहीं करते हैं, उनसे बचने की कोशिश करते हैं और इससे थोड़ा सा टाइपिंग एरर स्टूडेंट्स, इससे उनमें अवांछित व्यवहारों को ना करने की प्रवृत्ति आती है। यानी कि जब आप बच्चे को दंड देते हैं तो दंड देने से बच्चे जो है, जो अवांछित व्यवहार है यानी कि जो अनुचित व्यवहार है उनको ना करने की प्रवृत्ति, यानी कि उनको नहीं करने की जो सोच है वो बच्चों के अंदर आती है। तो ये दंड से लाभ होते हैं, यानी कि दंड का प्रयोग आपको करना चाहिए, लेकिन वो इस तरीके से करना चाहिए कि बच्चे अनुचित कार्य को करने से बचे, मतलब अवांछित व्यवहारों को वो ना करे, इस प्रकार की प्रवृत्ति उनमें आए, इसीलिए हम दंड को प्रदान करते हैं। तो ये दंड के एक बेनिफिट्स के अंतर्गत बनते हैं। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड पाने के भय से छात्र अनुशासन में रहते हैं तथा इससे विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने में सहायता मिलती है। देखिए, दंड पाने के भय से, यानी कि जो दंड है इसको पाने के भय से छात्र क्या करते हैं, अनुशासन में रहते हैं, यानी डिसिप्लिन में जो बच्चे रहते हैं वो किस वजह से रहते हैं, वो भय की वजह से रहते हैं। और किस चीज़ का भय होता है उनमें, दंड का भय होता है। तो दंड पाने के भय से बच्चे अनुशासन में रहते हैं, यानी कि डिसिप्लिन में रहते हैं, और इससे विद्यालय में अनुशासन स्थापित करने में सहायता मिलती है। तो ये आपको दंड देने से लाभ देखने को मिलते हैं, यानी कि एक शिक्षक को दंड प्रदान करने से ये बेनिफिट देखने को मिलते हैं कि बच्चे अनुशासन में रहते हैं और विद्यालय को अनुशासित करने में सहायता मिलती है। इसके अंतर्गत नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड व्यक्ति के द्वारा भविष्य में उसी त्रुटि या अपराध को दोहराने तथा बुरा आचरण करने की संभावना को कम करता है। यानी कि जो दंड होता है स्टूडेंट्स वो व्यक्ति द्वारा भविष्य में उसी त्रुटि को, यानी कि फ्यूचर में अगर कोई बच्चा कोई गलती करता है, कोई अपराध करता है, तो उसे दोहराने यानी कि उसको दोबारा करने और बुरा आचरण करने से, यानी कि बुरा आचरण करने की संभावना में कमी आती है, यानी कि वो कम करता है। यानी कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि कोई बच्चा कोई गलती करता है, त्रुटि करता है या कोई अपराध करता है, तो अगर आप उस बच्चे को दंड देते हैं तो इसका मतलब वो दोहराता नहीं है उस चीज़ को, या बुरा आचरण करने की जो संभावना होती है उसको कम करता है, यानी कि उसको ना करने की कोशिश करता है। तो ये बेनिफिट्स आपको दंड प्रदान करने से देखने को मिलते हैं। यानी कहने का मतलब एक शिक्षक को पुरस्कार और दंड का प्रयोग तो करना चाहिए, लेकिन कब और किस तरीके से, ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि आप दंड का प्रयोग बिल्कुल ही ना करें। फॉर एग्जाम्पल के लिए आप जानते होंगे स्टूडेंट्स आचार्य चाणक्य जी को, तो आचार्य चाणक्य जी का एक कथन है कि अगर किसी सांप के पास जहर नहीं है तो उस सांप को ये नहीं बताना चाहिए कि मेरे पास जहर नहीं है। अगर लोगों को पता चल जाएगा कि सांप के पास जहर नहीं है तो फिर उनसे लोग डरना बंद कर देंगे, यानी कि उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। तो इसी तरीके से ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल ही दंड ना दें, आप एक ऐसे शिक्षक बन जाए सिर्फ पुरस्कार ही पुरस्कार प्रदान करें, तो उसका भी नेगेटिव इम्पैक्ट आपके परफॉर्मेंस पर देखने को मिलेगा। बच्चे आपकी डिसरिस्पेक्ट करना भी शुरू कर देंगे, जो शरारती बच्चे होते हैं वो आपको डिसरिस्पेक्ट करना शुरू कर देंगे। तो इसके लिए आप एक आदर्श शिक्षक तभी बनेंगे जब आप पुरस्कार का तो ज़्यादातर प्रयोग करेंगे, लेकिन साथ के साथ दंड का भी प्रयोग करेंगे, और दंड को कब और कैसे प्रदान करना है इन सभी बातों को जब आप जानेंगे तभी आप एक आदर्श टीचर कहलाएंगे, यानी कि आदर्श टीचर बन पाएंगे। और जब आप आदर्श टीचर बन जाएंगे, यानी कि Super-tet के सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी टॉपिक को अच्छे से कवर कर लेंगे, तो आप समझ जाएंगे। और जब आप समझ जाएंगे तो आपके व्यवहार में परिवर्तन होगा, और आपके व्यवहार में परिवर्तन होगा तो आप इनसे रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे उन प्रश्नों के राइट ऑप्शन तक आप इजीली पहुंच जाएंगे। आप एग्जामिनर के माइंडसेट को भी जान जाएंगे कि किस क्वेश्चंस का राइट ऑप्शन क्या हो सकता है, एग्जामिनर ने किस चीज़ को ध्यान में रखकर क्वेश्चंस को सेट किया होगा।
तो स्टूडेंट्स इसीलिए दंड का प्रयोग आपको करना है, लेकिन इसका कम मात्रा में और किस तरीके से प्रयोग करना है उनको भी हम आगे जानेंगे। तो ये आपके लिए एक दंड के लाभ हैं कि दंड देने से व्यक्ति में त्रुटि या अपराध को करने या उसको दोबारा दोहराने की संभावना में कमी आती है। ये बेनिफिट्स आपको देखने को मिलते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों के माध्यम से दंड के लाभ को भी जान पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि विद्यालय में दंड का प्रयोग छात्रों की बुरी आदतों को छुड़वाने में उपयोगी व लाभप्रद सिद्ध होती है। देखिए विद्यालय में यानी यानी कि जिस भी विद्यालय में आप एक शिक्षक के रूप में जाएंगे तो आपको दंड का प्रयोग करना होगा और दंड का प्रयोग आप इसीलिए करते हैं कि छात्रों की जो बुरी आदतें हैं उन आदतों को आपको छुड़वाना है। तो अगर आप छात्रों की बुरी आदतों को छुड़वाना चाहते हैं तो इसके लिए उपयोगी है कि आप दंड का प्रयोग करें, क्योंकि आपको पता है, मान लीजिए कि आपके कक्षा में तीस बच्चे हैं तो तीस के तीस बच्चे बिल्कुल अच्छे नहीं होंगे। आपको पता है उसमें एक दो बच्चा या पाँच परसेंट दस परसेंट बच्चे ही होंगे जो पढ़ने के लिए इच्छुक होंगे। नाइन्टी परसेंट बच्चों का ध्यान खेल की तरफ जाएगा, लेकिन आपको उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसे रिलेट करना है और उनके अंदर इंटरेस्ट को डेवलप करना है। और अगर किसी बच्चे के अंदर कोई बुरी आदतें हैं तो उसको छुड़वाना ये आपका कर्तव्य है और उसको छुड़वाने के लिए आपको कभी-कभी दंड का प्रयोग करना पड़ सकता है। तो इसीलिए बताया गया है कि विद्यालय में दंड के प्रयोग से छात्रों की बुरी आदतों को छुड़वाने में उपयोगी एवं लाभप्रद सिद्ध होते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट्स के माध्यम से दंड के लाभ को भी जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट दंड के लाभ से रिलेटेड है स्टूडेंट्स कि अन्य विद्यार्थियों के लिए एक सीख के रूप में हो, यानी कि आप इस प्रकार से बच्चों को दंड प्रदान करें कि जो अन्य विद्यार्थी होते हैं उनके लिए एक सीख के रूप में हो, ताकि जो दूसरे विद्यार्थी है वो उसके दंड को, उसके पनिशमेंट को देखकर वो दोबारा से उस गलती को ना करे। इस प्रकार से आपके दंड होने चाहिए। कहने का मतलब ये नहीं कि आप दंड बच्चे को दे रहे हैं तो बिल्कुल एक अकेले कमरे में लेकर आप उसको दंड दे रहे हैं, मतलब उस बच्चे को दंड आप दीजिए, लेकिन दंड को इस तरीके से देना है ताकि बाकी बच्चों पर भी इसका प्रभाव पड़े और बाकी बच्चे भी उसके दंड से सीख कर वो भी उस गलती को दोबारा ना करे। तो इस प्रकार से आपको दंड प्रदान करने चाहिए। ये आपके दंड से रिलेटेड लाभ होते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों के माध्यम से दंड से क्या लाभ एक शिक्षक को देखने को मिलते हैं उन बातों को भी इजीली समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स, दंड से हानियां, यानी कि दंड से क्या हानियां हैं। अगर आप दंड का ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो उसका क्या नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है, क्या उससे हानियां हो सकती है, इन बातों को भी जानना ज़रूरी है। कभी ऐसा ना हो कि आप दंड के लाभ को पढ़कर गए हैं और आप सिर्फ दंड का ही प्रयोग कर रहे हैं, इसका मतलब आपके व्यवहार में सिर्फ दंड के लाभ ही दिखाई दे रहे हैं, आपको दंड से क्या हानियाँ हैं इस बात की जानकारी भी होना आवश्यक है।
तभी आप दंड को सही तरीके से डिलीवर कर पाएंगे। तो इसके लिए पहला पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स कि दंड का संबंध भय से होता है, अतः दंड के अत्यधिक भय से बालक का संवेगात्मक संतुलन बिगड़ जाता है। देखिए जो दंड है यानी कि जो punishment है, इसका सीधा सीधा संबंध होता है भय से यानी कि डर से। और कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि अगर आप ज़्यादा दंड का प्रयोग करेंगे, यानी कि दंड का अगर आप अत्यधिक प्रयोग करेंगे तो इससे अत्यधिक भय से बालक की संवेगात्मक संतुलन बिगड़ जाता है, यानी कि इमोशनल डेवलपमेंट बिगड़ जाता है। बच्चे के अंदर डर की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से मानसिक संतुलन बिगड़ सकता है। तो इसीलिए आपको दंड को सोच समझ कर देना है, दंड को इस तरीके से देना है ताकि बच्चे को ज़्यादा चोट भी ना लगे, बच्चे को ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब भी ना होना पड़े और बच्चा कहीं ना कहीं दंड को फील करे, एहसास करे और उसका इम्पैक्ट भी बाकी बच्चों पर भी पड़े। तो इसका मतलब ये है कि आपको बिल्कुल खलनायक की तरह नहीं बनना है, जैसे अमरीश पुरी की तरह आपको दंड नहीं देने हैं। दंड का सीधा-सीधा संबंध होता है भय से, तो आपको इस तरीके से देना है, बच्चे के अकॉर्डिंग ऐसे देना है ताकि आप बच्चे की मानसिकता को समझें और उसी अनुरूप उसे दंड दे ताकि उसे ज़्यादा भय ना हो और उसका संवेगात्मक संतुलन ना बिगड़े। तो इस बात की जानकारी भी आपके पास पहले से होनी चाहिए, तभी आप दंड को सही तरीके से दे पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट के माध्यम से भी दंड से हानियों को भी जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि बार बार दंड मिलने से बालक में आत्महीनता की भावना उत्पन्न हो जाती है, जो उसके व्यक्तित्व के विकास में बाधक होती है। देखिए अगर आप बार बार हर बात पर दंड देना शुरू करेंगे तो इससे बालकों में आत्महीनता की भावना उत्पन्न हो जाती है, यानी आत्महीनता की भावना विकसित हो जाती है। अगर आप बार बार दंड देते हैं तो एक समय के बाद उस बच्चे के अंदर डर, जो दंड का डर है वो समाप्त हो जाता है और उसके व्यक्तित्व के विकास में भी बाधक सिद्ध होता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने मैरी कॉम की मूवी को भी देखा होगा, जो मैरी कॉम जो आपके बॉक्सर हैं, इंडियन बॉक्सर हैं, उन पर बेस्ड जो मूवी है, तो उसमें एक डायलॉग बहुत ज़्यादा फेमस है कि इतना भी मत डराओ कि डर ही खत्म हो जाए। तो इस बात को ध्यान रखें कि आप अगर बार बार दंड देंगे, अगर आप बार बार बच्चे को दंड देंगे तो बच्चे के अंदर आत्महीनता की भावना विकसित हो जाएगी और उससे क्या होगा कि बच्चे का जो व्यक्तित्व है उसे पता चल जाएगा कि मुझे तो हर बात पे दंड मिलना ही है, तो फिर मैं जो कर रहा हूँ वैसे ही करता हूँ। तो इससे उस बच्चे के अंदर डर ही खत्म हो जाएगा। तो इसलिए आपको बार बार दंड का प्रयोग नहीं करना है। ये दंड के बार बार प्रयोग करने से आपको हानियाँ देखने को मिलती हैं कि उसका डर ही बच्चे के मन से खत्म हो जाएगा, तो इसका मतलब उसका जो व्यक्तित्व का जो विकास है वो सही तरीके से नहीं होगा, उसमें बाधक उत्पन्न हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और दंड से रिलेटेड जो हानियाँ हैं उसको भी ईजिली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड का प्रभाव प्राय अस्थायी होता है, यानी कि जो दंड है ये जो आप दंड प्रदान करते हैं इसका जो प्रभाव होता है वो ज़्यादातर देखा जाता है अस्थायी होता है, यानी कि स्थायी नहीं होता, वो कुछ समय के लिए होता है। अतः दंड के भय से बालक कुछ समय तक उचित व्यवहार करते हैं, परंतु बाद में पूर्ववत अवांछित व्यवहार करने लगते हैं। यानी कि ये आपके दंड से हानियां हैं। यानी कि दंड से क्या हानियां हैं, अगर आप दंड देते हैं तो ये देखा गया है कि जो दंड का प्रभाव होता है वो ज़्यादातर अस्थायी होता है, यानी कि प्राय अस्थायी होता है, स्थायी नहीं होता कि आपने एक बार दंड दे दिया तो बच्चे ने दोबारा वो गलती करना बंद ही कर दिया। ये कुछ समय के लिए होता है, अस्थायी होता है, क्योंकि दंड के भय से बालक कुछ समय तो उचित व्यवहार करते हैं, परंतु फिर से वो अपने पूर्ववत अवांछित व्यवहारों को करने लगते हैं। तो ये एक पॉइंट बनता है कि दंड से हानियां आपको देखने को मिलते हैं कि दंड देने से जो प्रभाव है वो अस्थायी रूप से बच्चों पर पड़ता है। तो ये कहीं ना कहीं दंड से रिलेटेड हानियों के अंतर्गत आते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट को भी ईजिली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड पाने वाले बालकों के मन में दंड देने वाले व्यक्ति के प्रति ईर्ष्या, द्वेष व प्रतिशोध की भावना उत्पन्न हो सकती है। यानी कि यहाँ पर स्टूडेंट थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, द्वेष की भावना यानी ईर्ष्या की भावना, द्वेष की भावना और प्रतिशोध की भावना उत्पन्न हो सकती है। अगर मान लीजिए कि आप बच्चे को दंड देते हैं तो दंड से ये नेगेटिव पॉइंट्स बनते हैं कि कभी-कभी जो है बच्चे, जो विद्यालय के बच्चे होते हैं वो टीचरों से ईर्ष्या करने लगते हैं, टीचरों से द्वेष और प्रतिशोध की भावना उनके मन में आती है। और कहीं-कहीं आप देखते होंगे जो बच-, बड़े बच्चे होते हैं, जैसे इलेवेंथ ट्वेल्थ वाले बच्चे होते हैं, वो टीचरों को पकड़कर पीट भी देते हैं। कहीं-कहीं पर ऐसे आपने सुने भी होंगे, आपके आसपास जो भी विद्यालय हैं उसमें आपको देखने को मिलते भी होंगे। तो कहीं ना कहीं ये दंड की हानियाँ हैं। हालांकि इसीलिए टीचर्स को दंड देने से पहले सोच समझ कर देना चाहिए, क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं आप कितना भी अच्छे से समझा लीजिए वो इस बात को नहीं समझेंगे और वो करते वही चीज़ें हैं। तो इसीलिए आप पूरी दुनिया को नहीं बदल सकते, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि कब किस तरीके के बच्चे को किस प्रकार के दंड देने चाहिए। तो ये कुछ नेगेटिव पॉइंट्स स्टूडेंट्स की दंड पाने वाले बालकों के मन में दंड देने वाले व्यक्ति के प्रति ईर्ष्या, द्वेष और प्रतिशोध की भावना भी उत्पन्न हो सकती है। तो ये भी कहीं ना कहीं दंड के नेगेटिव पॉइंट्स के अंतर्गत आते हैं। हालांकि स्टूडेंट्स ये जो पॉइंट है इसके अंतर्गत देखा जाता है और ज़्यादातर जो माना जाता है वो ये है कि आप प्राइमरी टीचर्स की तैयारी कर रहे हैं, यानी कि आप फर्स्ट से लेकर फिफ्थ तक के बच्चों को पढ़ाएंगे, तो उन बच्चों में इतनी क्षमता नहीं है कि वो आपके खिलाफ ईर्ष्या या दोष या प्रतिशोध की भावना अपने मन में उत्पन्न करें। लेकिन फिर भी कोशिश आपको यही करनी चाहिए कि आपके व्यवहार में इस प्रकार के परिवर्तन होने चाहिए, चाहे वो बड़े बच्चे हों या छोटे बच्चे हों। आप यदि दंड को अच्छे से रीड करेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे। जैसे ये जो टॉपिक आपको Super-tet के सिलेबस के अंतर्गत दिया गया है, इसके पीछे कारण यही है स्टूडेंट्स कि आप अध्यापक के रूप में दंड और पुरस्कार व्यवस्था के प्रभावी प्रयोग को सही तरीके से अध्ययन करें, ताकि आप एक मिच्योर व्यक्ति बने। आपको पता है कि ये बच्चा बिल्कुल नालायक है, ये नोटी बच्चा है, ये बिल्कुल आपकी बात नहीं मानेगा, तो वहाँ पर आप अपनी एनर्जी को वेस्ट ना करें। अब यहाँ पर मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाना चाहूँगा। मान लीजिए कि आप किसी कक्षा में बच्चे को पढ़ा रहे हैं और उसमें एक बच्चा है जो बहुत ज़्यादा शैतान है। आपने एक मॉनिटर बनाया और आपने कहा कि जब तक मैं क्लास में ना आऊँ आप जो है देखना कि कौन से बच्चे शोर करते हैं, कौन पढ़ाई नहीं करते, जो बातचीत करेंगे उनका नाम नोट करना ब्लैक बोर्ड में। तो आपने किसी बच्चे को दिया ये कार्य, एक बच्चा ऐसा है उसमें जो बिल्कुल शरारती है, नोटी बच्चा है, पूरा बोर्ड भर चुका है और वो बार-बार उसकी बातचीत जो है वो करते ही जा रहा है, वो उसको बंद नहीं करता है। मॉनिटर उसका नाम लिख लिख के परेशान हो चुका है कि इसने 50 बार बात की, 60 बार बात की। और इस तरीके से जब शिक्षक आते हैं और वो देखते हैं तो इस बच्चे ने बिल्कुल शरारती की हदें पार कर दी, इसने जो है मतलब मॉनिटर को ही परेशान कर दिया उसको नाम लिखवा लिखवा कर। इसका मतलब क्या है स्टूडेंट्स कि उस बच्चे को आपके दंड का कोई भय नहीं है उसके मन में, क्योंकि वो बिल्कुल शरारती बच्चा है। अब ऐसे बच्चे को आप कैसे कंट्रोल करेंगे, आपके मन में ये डाउट बन सकता है और ये चीज़ें आपको आने वाले समय में आपको देखने को मिलेंगे। जब आप किसी भी विद्यालय में नियुक्त होकर जाएंगे तो हो सकता है कि आपके सामने ऐसे बच्चों के साथ आपका सामना हो जाए। तो ऐसे कंडीशन में आपको करना क्या है, तो आपको करना ये होगा कि जो बच्चा सबसे ज़्यादा शरारती है, नोटी है, आप उसी को ही मॉनिटर बना दीजिए। मतलब कहने का मतलब ये है कि अगर आप चोरों से बचने के लिए अपने सामान को कहीं पर छुपाते हैं तो उससे बेहतर ये है कि आप चोर को ही उस सामान को पकड़ा दीजिए। तो इसका मतलब आपके घर से कभी भी वो चीज़ें चोरी नहीं होगी। इसका मतलब ये है कि आप उस शरारती बच्चे को मॉनिटर बना दीजिए। तो पहली बात तो ये है कि वो नाम नोट करने की तरफ जाएगा, इसका मतलब उसकी एनर्जी दूसरी तरफ लग जाएगी, वो दूसरी तरफ ध्यान देगा, वो बाकी बच्चों की तरफ ध्यान देगा कि कौन बात कर रहा है, तो इससे वो भी कंट्रोल में आ जाएगा। और, और उसी ने ही क्लास को बिल्कुल परेशान कर रखा था, बाकी बच्चे उससे डिस्टर्ब हो रहे थे, जो पढ़ने वाले बच्चे हैं वो भी डिस्टर्ब हो रहे थे, तो वो भी डिस्टर्ब नहीं होंगे। तो इसका मतलब आपने चोर को ही राजा बना दिया। तो कहने का मतलब मेरा ये है स्टूडेंट्स कि आपका पाला ऐसे बच्चों से पड़ सकता है आने वाले समय में जब आप नियुक्त होकर किसी विद्यालय में जाएंगे। तो अगर ऐसे बच्चे आपको देखने को मिले तो मेरी बातों को ध्यान रखना और उस बच्चे को आप मॉनिटर बना देना, क्योंकि आपने देखा होगा कि कहीं कहीं पर आपको ऐसे देखने को मिलता है कि कोई बच्चा बिल्कुल बेकार है, ठेठप है, उसको पढ़ना लिखने से कोई मतलब नहीं है और क्लास के टीचर ने उसको मॉनिटर बना रखा है। तो ये कहीं ना कहीं उस टीचर की क्वालिटी है कि वो टीचर बहुत अच्छे से जानते हैं कि ये शरारती बच्चा है और ये बाकी बच्चों को परेशान करेगा, तो इससे बढ़िया ये है कि इसको मॉनिटर बना दो, तो इसका मतलब क्लास बिल्कुल शांत। तो इस तरीके से करते हैं जो अध्यापक सही तरीके से मैच्योर होते हैं और इन चीज़ों के बारे में वो जानकारी रखते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और जो मैंने उदाहरण आपको दिए हैं वो आपको क्लियर हो पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड पाकर भी दंड पाकर भी अपराध का ना रुकना, यानी कि देखिए दंड का ये नेगेटिव पॉइंट होता है कि अगर आप बच्चे को दंड देते हैं उसके बावजूद भी अपराध जो है वो नहीं रुकता है, यानी कि बच्चे फिर से वही गलतियाँ वही त्रुटियाँ करते रहते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके दंड के नेगेटिव पॉइंट्स हैं। ऐसे बच्चे आपकी कक्षा में होते हैं जो दंड पाने के बाद भी अपनी गलती को नहीं सुधारते हैं, अपनी त्रुटियों को कम नहीं करते हैं, अपनी त्रुटियों को उसी तरीके से बढ़ाते हैं। तो इससे आपको करना क्या है, ऐसे बच्चों को आपको मॉनिटर बनाना है, क्योंकि आप बच्चों को एजुकेशन से वंचित भी नहीं कर सकते। आप ऐसा भी नहीं कर सकते कि आपने बच्चों को रेस्ट्रिकेट ही कर दिया, क्योंकि आप गवर्नमेंट टीचर बनने वाले हैं तो सभी बच्चे को आपको पढ़ाना ही है। तो इस कंडीशन में टीचर बेहतर तरीके से अपने आप को मैनेज कर सकते हैं अगर वो उस शरारती बच्चे को मॉनिटर बना दे, तो बाकी बच्चे जो है परेशान नहीं होंगे और वो बच्चा भी कहीं ना कहीं लगा रहेगा, उसका माइंडसेट भी किसी ना किसी काम में उलझा हुआ रहेगा, तो वो जो है गलत चीज़ों की तरफ फोकस नहीं कर पाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पाए हैं और दंड से रिलेटेड जो हानियाँ हैं उसके माध्यम से चीज़ों को भी जान पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड देते समय विचारणीय बातें, यानी कि दंड देते समय, दंड को प्रदान करते समय जो विचारणीय बातें हैं, यानी कि कौन-कौन सी बातों पर विशेष रूप से विचार कर लेने चाहिए एक शिक्षक को, उन बातों को समझेंगे कि आपको जो दंड देना है, जो आप ये टॉपिक पढ़ रहे हैं इसके माध्यम से जो आपने दंड के प्रकार पढ़े हैं, दंड के सिद्धांत पढ़े हैं और दंड से क्या लाभ है, दंड से जो हानियाँ हैं उनको आपने जाना है। तो आपको दंड को देते समय कौन-कौन सी बातों पर विशेष रूप से विचार कर लेने चाहिए, इन बातों को अब हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो दंड देते समय विचारणीय बातों के अंतर्गत जो पहला पॉइंट आपका बनता है स्टूडेंट्स वो ये है कि अध्यापक को दंड देते समय गंभीर मुद्रा में रहना चाहिए। हंसते हंसते दंड देने से बालकों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। देखिए आप एक अध्यापक हैं और आप बच्चे को दंड दे रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि दंड को किस तरीके से प्रदान करना है। तो अध्यापक जब भी दंड को प्रदान करे तो हमेशा गंभीर मुद्रा में रहे, यानी कि आप जब भी दंड दें तो आपको गंभीर मुद्रा में रहना है, ना, ना तो आपको हंसना है और ना ही आपको कुछ ऐसी गतिविधियां करनी है जिससे बच्चों के ऊपर इम्पैक्ट कम पड़े। मतलब आप दंड कम मात्रा में दीजिए, लेकिन दंड देते समय आप बिल्कुल गंभीर मुद्रा में रहेंगे तो बच्चे के अंदर एक प्रकार से, तो बच्चे के ऊपर एक प्रकार से भय उत्पन्न हो सकता है कि हो सकता है कि टीचर यहाँ पर मेरी बहुत ज़्यादा पिटाई करे, तो वो उससे बचने के लिए अपने कार्य को, अपने अवांछित व्यवहारों को करने से कम कर देगा या उसको रोक देगा। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप अध्यापक के रूप में जब भी आप बच्चों को दंड दें तो आप हमेशा गंभीर मुद्रा में होने चाहिए, ताकि बच्चों को लगना चाहिए कि टीचर जो है बहुत ज़्यादा सीरियस है, मतलब ये जो हमने गलतियाँ की है ये सही नहीं है और अगर हम इस गलती को दोबारा करेंगे तो हमारी बहुत ज़्यादा पिटाई हो सकती है। इस प्रकार की सोच बच्चे के अंदर आपको स्थापित करना है, इसलिए आपको गंभीर मुद्रा में रहना है। हंसते हंसते आपको कभी भी दंड नहीं देने हैं, इस बात को आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड का प्रकार तथा मात्रा बालक की त्रुटि या अपराध के अनुरूप होना चाहिए।
छोटी त्रुटियों पर बड़ा दंड नहीं देना चाहिए। देखिए, ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो दंड का जो प्रकार है स्टूडेंट्स, जो आपने दंड के प्रकार पढ़े हैं, बहुत प्रकार के दंड होते हैं, जैसे शारीरिक दंड, आर्थिक दंड, मानसिक दंड, वैधानिक या कानूनी दंड। तो इस तरीके से जो दंड के प्रकार है और जो मात्रा है दंड की, वो बालक की त्रुटि और अपराध के अनुरूप होने चाहिए। यानी कि जो बालक त्रुटि करेगा, जो अपराध, वो जो जो गलतियाँ वो करेगा, उसके अनुरूप ही आपको दंड के प्रकार का प्रयोग करना है, उसकी मात्रा का प्रयोग करना है। ऐसा नहीं है कि आप छोटी छोटी त्रुटियों पर बड़ा दंड देना शुरू करें, तो ये कहीं ना कहीं गलत होगा। अगर बच्चे ने थोड़ी बहुत मिस्टेक की तो आप उसको उस हिसाब से दंड दीजिए। आप ऐसा नहीं कि बच्चे ने गलती तो बहुत छोटी सी की और आपने दंड उसको बहुत ज़्यादा दे दिया, पनिशमेंट बहुत ज़्यादा दे दिया, तो इसका भी नेगेटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप दंड का प्रयोग करें तो इस बात पर विचार ज़रूर करें कि बच्चे के त्रुटि गलती के हिसाब से ही उसको दंड मिलना चाहिए। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इन पॉइंटों को भी इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड सदैव ही निष्पक्ष भाव से तथा सोच समझकर बालकों के अनुचित व्यवहार में सुधार करने की दृष्टि से ही दिया जाना चाहिए। यानी कि जो दंड होता है स्टूडेंट्स, दंड सदैव यानी कि हमेशा निष्पक्ष भाव से आपको प्रदान करने, यानी कि दंड में पक्षपात नहीं करने हैं कि आपका कोई बच्चा प्रिय है तो उसको आपने कम दंड दिया सेम गलती पर, और उसके साथ एक और बच्चा है जो उसने भी सेम गलती की और उसके लिए आपने उसको ज़्यादा दंड दिया, तो इस प्रकार से भी आपको कभी भी दंड को नहीं देना है। दंड हमेशा आपको सदैव निष्पक्ष भाव से देना है और सोच समझ कर देना है। बालकों के अनुचित व्यवहार को सुधारने की दृष्टि से आपको दंड देना है, इस बात की भी जानकारी आपके पास होना ज़रूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि दंड पाने वाले बालकों को दंड का कारण स्पष्ट रूप से बताना चाहिए तथा सभी पक्षपात रहित व्यवहार करना चाहिए। यानी कि एक अध्यापक को, जब आप एक अध्यापक के रूप में किसी बच्चे को दंड देंगे तो दंड पाने वाले जो बालक होंगे उनको दंड के कारण को स्पष्ट रूप से बताना है कि आपने उस बच्चे को दंड क्यों दिया है, किस कारण आपने उनको दंड दिया है, और उनके साथ कोई भी पक्षपात रहित व्यवहार आपको नहीं करने हैं और उनके साथ आपको पक्षपात रहित व्यवहार करने हैं, मतलब कोई भी पक्षपात व्यवहार आपको नहीं करने हैं। आप जो भी व्यवहार करेंगे वो पक्षपात रहित होने चाहिए और बच्चों को पता होना चाहिए कि उन्होंने कौन सी गलती की और किस गलती के कारण उनको सज़ा मिली है। तो इस बात की जानकारी भी बच्चों को होना चाहिए। कभी ऐसा नहीं है कि आप बेवजह गए और बच्चों को पीटना शुरू कर दिया, तो इसका कहीं ना कहीं नेगेटिव इम्पैक्ट्स आपको देखने को मिल सकता है। तो इसलिए इन सभी बातों को आपको ध्यान से समझने की ज़रूरत है, क्योंकि आप एक अध्यापक हैं और आपका रोल ये है कि आपसे कभी गलती नहीं होनी चाहिए। हालाँकि अगर आप कभी गलती करते भी हैं तो इस बात को आपको ध्यान रखना है कि आप एक अध्यापक हैं और आपसे कभी भी गलती नहीं होनी चाहिए। तो इसीलिए आपको दंड एवं पुरस्कार व्यवस्था के प्रभावी प्रयोग को डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता है।
आयोग चाहती है कि आपसे ये छोटी मोटी गलतियाँ जो है वो कभी भी ना हो। आप एक समझदार और एक सुलझे हुए व्यक्ति होने चाहिए ताकि आपको हर चीज़ के बारे में ज्ञान होना आवश्यक है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और दंड से रिलेटेड जो भी पॉइंट्स मैंने अभी तक डिस्कस किए हैं उन सभी पॉइंटों को इजीली क्लियर कर पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि बालकों को उनकी प्रकृति के अनुरूप दंड देना चाहिए। भावुक तथा संवेदनशील बालकों को सरल जबकि जबकि निष्ठुर एवं असंवेदनशील तथा कठोर स्वभाव वाले बालकों को कठोर दंड दिया जाना चाहिए। देखिए, ये जो दंड का प्रयोग है इसको आपको किस तरीके से प्रदान करना है, तो आपको इस बात की भी जानकारी होना आवश्यक है। तो बालकों को उनकी प्रकृति के अनुरूप ही आपको दंड देना चाहिए, यानी कि अगर कोई बच्चा भावुक एवं संवेदनशील बालक है तो उसको सरल दंड देना चाहिए, जबकि अगर कोई निष्ठुर एवं असंवेदनशील तथा कठोर स्वभाव का बालक है तो आपको पता है कि उस बच्चे को आप सरल दंड देंगे तो बात उसकी सीधी सीधी समझ नहीं आएगी, तो उस बच्चे को आपको कठोर दंड देना है। तो इसलिए आपको दंड को कैसे किस तरीके से देना है इस चीज़ की जानकारी भी होना आवश्यक है। ये सब चीज़ें स्टूडेंट्स आप बीएड और डीएलएड के प्रशिक्षण के दौरान पढ़ते हैं, लेकिन फिर भी आयोग ने इन सभी चीज़ों को आपके सिलेबस में इसलिए शामिल किया है ताकि आप इनके बारे में गहन अध्ययन करें और इस बात की जानकारी आपके पास हो। और क्वेश्चन जो आपके ऑब्जेक्टिव आपसे पूछे जाएँगे तो वहीं से आपका आईक्यू चेक किया जाएगा कि आप दंड एवं आप दंड एवं पुरस्कार के बारे में कितनी चीज़ें जानते हैं। जब मैं आपके सामने इस टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट लेकर आऊँगा तब आपको रियलाइज़ होगा कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके के प्रश्न आपके Super-tet एग्जाम्स में बनते हैं। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और किस बच्चे को किस प्रकार का दंड देना है। अगर बच्चा भावुक एवं संवेदनशील बालक है तो उसको आपको सरल दंड देना है और जो बच्चा निष्ठुर एवं कठोर स्वभाव का होता है उसको आपको कठोर दंड देना है। तो इस बात की भी जानकारी आपके पास होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उम्मीद करता हूँ कि इस पॉइंट को भी आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि सामूहिक दंड देने पर समूह के निरपराध व्यक्तियों में प्रतिशोध का भाव उत्पन्न हो सकता है, इसलिए सामूहिक दंड ना देकर व्यक्तिगत दंड देना चाहिए। देखिए, एक शिक्षक के रूप में आपको सामूहिक दंड कभी नहीं देना चाहिए, क्योंकि सामूहिक दंड देने से क्या होता है कि जो समूह होते हैं उसमें निरपराध व्यक्ति, जो व्यक्ति निरपराधी होते हैं उनमें प्रतिशोध का भाव उत्पन्न हो सकता है, यानी कि प्रतिशोध, उन्हें बदला लेने की भावना उत्पन्न हो सकती है। मान लीजिए कि आप कभी बच्चों को ग्रुप में दंड दे रहे हैं तो उसमें ऐसा होता है कि कोई बच्चा है जिसने गलती नहीं की और उसको फिर भी उसमें सज़ा मिली है, तो उसके अंदर प्रतिशोध की भावना उत्पन्न हो सकती है। इसलिए कभी भी आपको ध्यान रखना, जब भी आप दंड को दे तो सामूहिक दंड को ना दे और सामूहिक दंड की जगह आप व्यक्तिगत दंड को दे। तो इसीलिए आपको इस बात की जानकारी भी होना आवश्यक है। आपने पुरस्कार के अंतर्गत पढ़ा होगा कि कभी भी आप पुरस्कार दे तो ज़्यादातर आपको सामूहिक पुरस्कार का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि सामूहिक पुरस्कार के अंतर्गत सभी को पुरस्कार मिलता है और वो एक दूसरे को अप्रिशिएट करते हैं और इसका कहीं ना कहीं पॉजिटिव इम्पैक्ट आपको देखने को मिलता है। बट अगर आप दंड देंगे तो कभी भी आप सामूहिक दंड का प्रयोग नहीं करेंगे, आपको हमेशा व्यक्तिगत दंड का प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि उससे क्या होता है कि बच्चों में प्रतिशोध की भावना विकसित नहीं हो पाती है। उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं और इस पॉइंट के माध्यम से भी दंड को ईजिली क्लियर कर पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है कि शारीरिक दंड अत्यंत सावधानी से केवल अत्यधिक गंभीर अपराधों के लिए तथा अत्यंत विरल परिस्थितियों में कभी-कभी ही दिया जाना चाहिए। यानी कि स्टूडेंट्स ये एक ही पॉइंट है कि जो आप शारीरिक दंड देते हैं तो शारीरिक दंड अत्यंत सावधानी से केवल अत्यधिक गंभीर अपराध के लिए ही देना चाहिए, अत्यंत विरल परिस्थितियों में। यानी कि मान लीजिए कि आप शारीरिक दंड आप कब देंगे, जब पहली बात तो आपको शारीरिक दंड देने से पहले आपको अत्यंत सावधानी बरतनी होगी कि आप इस तरीके के दंड ना दें ताकि बच्चे को शारीरिक रूप से कोई चोट पहुंचे। ठीक, दूसरी बात, केवल अत्यधिक गंभीर अपराधों के लिए, मान लीजिए कि बच्चे ने बहुत ज़्यादा गहन अपराध कर लिया जो अत्यंत विरल परिस्थितियों में अब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको बच्चे को शारीरिक दंड देना ही है, तो उस केस में आपको दंड देना है, लेकिन फिर भी जब आप शारीरिक दंड को देंगे तो आपको अत्यंत सावधानी बरतनी होगी। मतलब कहने का सिर्फ ये है कि जब बच्चे से कोई गंभीर अपराध हो जाए और अत्यंत विरल परिस्थिति हो जाए जिसमें आप कुछ कर नहीं सकते, यहाँ पर आपको दंड देना अनिवार्य बन जाए, तो उस कंडीशन में आपको शारीरिक दंड का प्रयोग करना चाहिए। लेकिन शारीरिक दंड का जब भी आप प्रयोग करेंगे तो आपको अत्यंत सावधानी बरतनी होगी, आपको इस तरीके से दंड देना होगा ताकि बच्चे को अंदरूनी कोई चोट ना पहुंचे, इस बात का ख्याल भी आपको रखना होगा, उसी अनुरूप आपको बच्चे को दंड देना होगा। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पाए। और शारीरिक दंड, जैसे दंड के कई प्रकार होते हैं तो उसमें हमने शारीरिक दंड भी पढ़ा है। तो अभी तक मैं जो आपसे दंड की बात कर रहा हूं, दंड का मतलब आप बच्चे को दंड कैसे भी दे सकते हैं। आप बच्चे के लिए ऊंची आवाज़ में बोलकर भी आप उस बच्चे को शांत कर सकते हैं, आप बच्चे को सामाजिक दंड भी प्रदान कर सकते हैं, आप बच्चे को उठक बैठक भी लगवा सकते हैं। लेकिन शारीरिक दंड का मतलब होता है जब आप बच्चे की पिटाई करेंगे, उसके शरीर पर इम्पैक्ट पड़ेगा, या फिर उसको आपने ज़्यादा ही उठक बैठक लगाने के लिए दे दिया या उसको ज़्यादा ही मुर्गा बना दिया, तो उसमें क्या होगा कि बच्चे के शरीर में कोई चोट ना पहुँचे। इस प्रकार के दंड को अगर आपको देना पड़ जाए, कहीं ऐसी परिस्थिति बन जाए जो विरल परिस्थिति हो, तो उस केस में अगर आप देते हैं तो आपको अत्यंत सावधानी के साथ शारीरिक दंड को देना है, इस बात पर जोर दिया गया है। उम्मीद करता हूं कि आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं। और जो शारीरिक दंड की बात मैं समझाना चाह रहा हूं कि शारीरिक दंड का प्रयोग आपको बहुत रेयर चांसेस में, रेयर कंडीशन में शारीरिक दंड का प्रयोग करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट इस टॉपिक का स्टूडेंट्स की एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार ही दंड देना चाहिए। देखिए, एक अपराध के लिए, मान लीजिए कि बच्चे ने एक बार अपराध की तो उसके लिए सिर्फ उसको एक बार ही दंड मिलना चाहिए। ऐसा नहीं कि बच्चे ने एक बार अपराध की और आप बार बार उसको दंड दे रहे हैं, तो ये भी गलत माना जाएगा। इसलिए एक शिक्षक के रूप में आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई बच्चा एक बार अपराध करता है, एक बार गलती करता है, तो उसे सिर्फ एक बार ही दंड मिलना चाहिए, उसे बार बार उस चीज़ के लिए दंड नहीं मिलना चाहिए।
इस बात को भी आपको ध्यान रखना होगा। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको पुरस्कार एवं दंड व्यवस्था के प्रभावी प्रयोग टॉपिक के अंतर्गत मैंने आपके साथ डिस्कस किए, वो सभी पॉइंट आपने इजीली क्लियर किए होंगे, आपको सभी पॉइंट इजीली क्लियर हो पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। दंड एवं पुरस्कार व्यवस्था का प्रभावी प्रयोग ये जो टॉपिक है इसका कंटेंट आपका यहाँ समाप्त हो जाता है और इसके बाद इस पर बेस्ड कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे जो आपके Super-tet एग्जाम्स में आए हुए हैं और आने वाले एग्जाम्स में आ सकते हैं। आपको आइडिया होगा कि जो आपने कंटेंट पढ़े हैं उनसे रिलेटेड किस तरीके के प्रश्न बनते हैं। जब तक आप प्रश्नों को सॉल्व नहीं करते हैं तब तक आपको आइडिया नहीं हो पाता है कि टॉपिक में हमें पढ़ना क्या होता है, किस तरीके से पढ़ना होता है और इनसे रिलेटेड प्रश्न कैसे बनते हैं। इसलिए ज़रूरी ये है कि आप किसी भी चीज़ को पढ़ें, सबसे पहले आप उसके टॉपिक को पढ़ें, उसके बाद उस पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट पढ़ें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ें, ताकि आपको अंदाज़ा हो पाए कि इस टॉपिक में किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों को करने के लिए किस तरीके से कंटेंट को कवर करना होता है। उम्मीद करता हूँ कि जितने भी पॉइंट्स मैंने आपके साथ डिस्कस किए वो सभी पॉइंट आपने इजीली क्लियर कर पाए होंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट्स आपके मन में बनता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके डाउट्स को क्लियर करूं। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में इस टॉपिक के प्रैक्टिस सेट के साथ। और स्टूडेंट्स एक बात और है कि आप में से कुछ लोगों का ये क्वेश्चंस भी है कि सर साइकोलॉजी का जो सिलेबस है वो तो समाप्त होने वाला है, तो इसके बाद आप क्या स्टार्ट करेंगे, कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। तो इसके बाद आप लोगों की डिमांड पर ही मैं साइंस विषय को स्टार्ट करने जा रहा हूँ। तो जैसे ही आपका ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, यानी कि इस पर बेस्ड प्रैक्टिस सेट खत्म हो जाएंगे, तब आपको साइंस एवं कंप्यूटर विषय को कवर कराया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक जितनी भी बातें मैंने आपको बताई हैं वो सभी आप इजीली क्लियर कर पाए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊँ तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।